दोस्तों बहुत सारे ऐसे यूज़र्स हैं जिनके पास ना ही तो लैपटॉप है और ना ही कोई पीसी, फिर भी दोस्तों वो चाहते हैं कि हम एक अच्छी वीडियो रिकॉर्डिंग करें और अच्छे से यूट्यूब पे डालें। दोस्तों ये जहाँ तक तो सही है, लेकिन उनके पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जब भी वो अपने मोबाइल से मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड करता है तो उसको छोटा सा स्क्रीन मिल पाता है। कहने का दोस्तों मतलब ये है कि उसको जो है बहुत छोटा सा स्क्रीन मिलता है, जिसके कारण से साफ-साफ दिखाई नहीं देता है, और या तो दिखाई देता है तो वीडियो को थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा करना पड़ता है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन को कैसे रोटेट करना है, यानी कि दोस्तों आप भी अपने मोबाइल को कंप्यूटर की तरह रोटेट करके रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसका स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को देर नहीं करते हुए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है एक ऐप डाउनलोड करना होगा। तो सबसे पहले हम अपना प्ले स्टोर ऑन कर लेते हैं। जैसे ही मेरा प्ले स्टोर ऑन होगा तो हमको सर्च बार में टाइप करना है कंट्रोल mobile screen. दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे कंट्रोल mobile screen लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरीके से कुछ आएगा। तो यहाँ पे कंट्रोल screenrotation जो आ रहा है आपको इस पर क्लिक कर लेना है और इस ऐप को आपको क्या करना होगा, इंस्टॉल करना है। तो चलिए हम इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर लेंगे और ये इंस्टॉल होने का हम वेट करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये मेरा इंस्टॉल फिनिश हो चुका है। अब हमको क्या करना है, बैक आना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो मेरा स्क्रीन है अभी नॉर्मल मोबाइल की तरफ पे बिहेव कर रहा है, लेकिन जैसे ही ये ऐप हम इंस्टॉल किए हैं इसको हमको क्या करना है, ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको स्टार्ट सर्विस पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट सर्विस पे क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पे सेलेक्ट स्क्रीन रोटेश ओरिएंटेशन बता रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है और क्या करना है, लैंडस्केप पे क्लिक कर लेना है। लैंडस्केप पे जैसे ही क्लिक कर लेंगे आप तो आपका मोबाइल इस तरीके से हो जाएगा। अब आप बैक भी आएंगे तो क्या होगा कि ये आपका मोबाइल जो है इस तरीके से जो है काम करना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये इस तरीके से जो है आपका मोबाइल काम करेगा। अब आप कुछ भी रिकॉर्ड करेंगे तो अपना रिकॉर्डिंग ऑन करके इस तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हैं। आपका हर एक चीज़ जो है रोटेशन ऐप की तरह जो है काम करेगा। जैसे कि मान लीजिए हम अपना तो जैसे ही हम फाइल मैनेजर पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से जो है रोटेट करके दिखाई देगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये लंबा स्क्रीन में है, तो आप इस तरीके से इस ऐप की मदद से अपने मोबाइल का screen rotate rotate करके जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं बड़े स्क्रीन पे। तो इस तरीके से आप इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं।